हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव फिर से दोपहर की दम पर आपका स्वागत करता है, जहां पर एक हम नई उम्मीद के साथ और एक नई जंग के साथ आ रहे हैं ICAR mock test 15, जहां पर हमें फिर से फतेह प्राप्त करनी होगी। और सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा कि बहुत से हीरोज, मतलब बहुत सारे वॉरियर्स जो यहां पर अभी तक हमारे साथ जुड़े रहे हैं मॉक टेस्ट 15 में, हम इसी तरह से लगे रहेंगे लगन के साथ और तैयारी करते रहेंगे। तो फटाफट से सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे। Yes Sunil good afternoon, Suraj जय माता दी, Anurag good afternoon, Santoshi hello, Anku good afternoon. तो फटाफट से एक बार सभी लोग शेयर करेंगे और दोस्तों को बुला लेंगे कि सर यहाँ पर आ गई है, हाँ मॉक टेस्ट 15। चलिए आर्मी लवर राधे राधे, जितेंद्र जय माता दी। फटाफट से एक बार थम्स अप करेंगे अगर मेरी वॉइस आप तक क्लियर आ रही है तो। हाँ M good afternoon, Yogesh good afternoon. चलिए सूरज यहाँ पर रेडी हैं, सोनाली ने कहा है good afternoon, okay Ajay good afternoon. फटाफट से एक बार थम्स अप कर दीजिए। दृष्टि, हाँ सुनील ने थम्स अप कर दिया है, जितेंद्र ने, मतलब मेरी वॉइस आ रही है तो हम आगे बढ़ेंगे। अजीत प्रणाम, चलिए Shubhra very good, good afternoon. आगे बढ़ेंगे मोटिवेशनल कोट की तरफ। मोटिवेशनल कोट है, जब तक किसी काम को हम शुरू नहीं करते तब तक वह नामुमकिन लगता है। ये नेल्सन मंडेला के जो बहुत अच्छे शब्द हैं, मतलब अगर आपने आईसीआर की तैयारी शुरू नहीं की है तो वो आपको नामुमकिन लग रही होगी, लेकिन जब एक बार आपने स्टार्ट कर दिया, मॉक टेस्ट लगाया, प्रैक्टिस की, रिवीजन किया, फिर आपको ना चुटकियों का काम लगेगा कि हाँ यार ये एग्जाम तो बड़ा आसान सा है, क्योंकि उस समय सारी चीजें आपको याद रहेंगी। ठीक है, तो फटाफट से आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ेंगे कब? जब परिश्रम करेंगे। और जब परिश्रम करेंगे तो हमारा मोटो यहां पर आएगा कि हम कभी झुकेंगे नहीं, मतलब झुकूंगा नहीं, तैयारी करता रहूंगा, सिलेक्शन लेके ही मानूंगा और वॉरियर्स की तरह जिस तरह योद्धा लड़ते हैं उस तरह मैं लड़ूंगा। और मैं आपको कुछ रियल वॉरियर से मिलाना चाहता हूं जिन्होंने पिछले क्लास में होमवर्क बहुत अच्छे से किया था, क्लास के बाद उन्होंने बहुत अच्छे से आंसर दिया था, जहां पे कुनिका राणा, बलविंदर बिंदु, शुभम शर्मा, रिम्पा दास और दृष्टि मिश्रा बहुत अच्छे तरह से आंसर दिए थे। वहां पे और भी लोग थे, प्रिया साहनी, प्रिया बुंदेला, लेकिन यहां पर हम सिर्फ टॉप फाइव वॉरियर्स के नाम लेकर आए हैं। तो आपको भी होमवर्क करना है और मैं चाहता हूं कि आपका भी इधर पर नाम आए। क्यों? क्योंकि जब आप मेहनत कर रहे हो, जब आप परिश्रम कर रहे हो, तो हमें हर एक चीज करनी है, चाहे फिर प्रैक्टिस हो, रिवीजन हो, होमवर्क हो, क्योंकि एग्जाम में हमें आंसर फटाफट देना है।
तो चलिए आगे बढ़ेंगे। Are you ready? लेकिन यहां पर रेडी मतलब एक बार हम सिलेबस देख लेते हैं। तो देखिए जीके आएगी, जीएस आएगा, सोशल साइंस आएगा और मैथ्स आएगा। सारे ही सब्जेक्ट्स में 25 क्वेश्चंस होंगे, मतलब 25 क्वेश्चंस ईच सब्जेक्ट कंटेन करेंगे। टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे और 100 मार्क्स का पेपर होगा। मतलब पॉजिटिव कितने होंगे? 1 मार्क्स होगा। निगेटिव कितना होगा? 0.25। तो याद रखना है ये 0.25 ही क्या है हमारा सांप है, इससे बच के रहेंगे, ठीक है। तो अब आपकी स्क्रीन पर पहला प्रश्न ये रहा। जस्ट अ मिनट गाइस। हाँ, which country is producing Rafale fighter aircraft? Rafale लड़ाकू विमान कौन सा देश बना रहा है? France, America, Canada, Russia. M ने कहा है सर फ्रांस होगा, कनाडा ने कहा है, अच्छा यहाँ पे कनाडा ने रिप्लाई किया है कि फ्रांस होगा। ओके, योगेश कह रहे हैं सर फ्रांस, फ्रांस आ गया। शिवानी, दीप्ति, आरती, योगी, सोनाली, शिवानी, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा फ्रांस। फ्रांस जो है वो राफेल बना रहा है, ठीक है। रशिया से हम कौन सा लेते हैं? मिग लेते हैं, बहुत ज्यादा ले लेते भैया मिग। मिग आपने बहुत बार सुना होगा, मिग जो है वो रशिया से है और जो फ्रांस से कौन सा है? राफेल है। और ये बहुत न्यूज में भी था। तो आज के जो क्वेश्चंस आपके पास आएंगे वो मिक्स क्वेश्चन होंगे। कैसे होंगे? मिक्स क्वेश्चन होंगे, जहां पे आपको करंट अफेयर के साथ क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which one of the following places receives the highest rainfall in the world? निम्नलिखित में से किस स्थान पर विश्व में सर्वाधिक वर्षा होती है? सिलचर, चेरापूंजी, मौसिनराम और गुवाहाटी। यहां पे कैंडी ने कहा है सर थ्री, रिम्पा कह रहे हैं थ्री, आ, कुछ लोग चेरापूंजी भी कह रहे हैं। तो पहले ठीक है सी सी आ गया यहाँ पर, प्रतीक्षा ने कहा है सी, मनीषा वेरी गुड। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। सिलचर तो बिल्कुल नहीं होगा, सिलचर क्यों है यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा मौसिनराम। क्या होगा? मौसिनराम। पहले चेरापूंजी थी लेकिन अभी मौसिनराम है, और मौसिनराम में जो बारिश होती है वो मिनिमम कितनी होती है? टेन थाउजेंड एम एम। जो रेनफॉल है वो कितनी है? टेन थाउजेंड एम एम। और ये इंडिया में और वर्ल्ड में सबसे ज्यादा रेनफॉल होने वाली जगह है। और ये है कहां पर, ये भी याद रख लीजिए, ये है मेघालय में। कहां पर है? मेघालय में। तो ये भी याद रखना है, आपसे पूछ सकते हैं। हाँ, मिनिमम भैया यहाँ पे टेन थाउजेंड एम एम है, इसको आप लोग टेन से डिवाइड कर दोगे सेंटीमीटर में बदल जाएगा, आंसर आ जाएगा सेंटीमीटर में भी। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड प्रतीक्षा। अगला प्रश्न, green ring in the Olympic flag represent which continent? Olympic ध्वज में हरे रंग की रिंग किस महाद्वीप को प्रतिनिधित्व करती है? ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका।
देखते हैं कितने लोग जवाब देते हैं। यहाँ पे अजहर कह रहे हैं सर टू होगा, मतलब यूरोप कह रहे हैं। कैंडी ने भी यूरोप कहा है, अफ्रीका यूरोप, अफ्रीका यूरोप आ रहा है यहाँ पर लोगों का। लेकिन ध्यान से, ध्यान से देंगे इस आंसर्स को, क्योंकि मुझे लग रहा है कि बहुत से लोगों को ये सांप डसने वाला है। अभी तक किसी का भी करेक्ट नहीं आया है। जी नहीं, जी नहीं, यहां पर अब अभिषेक ने करेक्ट दिया है, वेरी गुड अभिषेक। कैंडी का भी जवाब बिल्कुल सही आया है। अभिषेक और कैंडी ने बहुत अच्छे से जवाब दिया है। तो भैया अभिषेक वेरी गुड, पढ़ाई इसी तरह करना है। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए हम देख लेते हैं कितने रिंग होते हैं, तो यहाँ पे पांच रिंग होते हैं, B Y B G R, मतलब blue colour, yellow colour, black colour, green colour और रेड कलर। तो देखिए ब्लू कलर जो होता है वो यूरोप होता है, ब्लू कलर क्या होता है? यूरोप होता है। येलो कलर क्या होता है? एशिया होता है, ठीक है। फिर ब्लैक कलर क्या होता है? ये अफ्रीका होता है, ठीक है। ग्रीन कलर क्या होता है? ऑस्ट्रेलिया होता है, ठीक है। और रेड कलर क्या होता है भैया? सबसे खतरनाक अमेरिका, ठीक है। इस तरह से याद रखेंगे। Very good, blue yellow black green red, red is USA और ग्रीन जो पूछा था वो ऑस्ट्रेलिया होगा। तो सबको सांप ने डसा है, तो मतलब नेगेटिव मार्किंग हो रही है, तो इसको नहीं करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Operation flood is a, operation flood क्या है? Mission to increase performance of the dairy sector, river management mission, mission to save rain water for irrigation, mission to increase underground water. ओ भाई सौरभ ने आते ही यहाँ पे छक्का मारा है, रिम्पा ने, कैप्टन मॉर्गन, प्रतीक्षा, पूजा, दृष्टि, सोनाली, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, योगेश, सौविक, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number one, mission to increase performance of the dairy sector. जो भी यहाँ पर डेयरी सेक्टर, और इसको कौन कर रहा है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। कौन कर रहा है? National dairy dairy development board, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। एन डी डी बी, ये याद रखना है हमें। यस, डेयरी सेक्टर से है, बहुत बढ़िया। चलिए, और आपको ये भी पता होना चाहिए जो इंडिया है वो भैया one of the largest producer है किसका? मिल्क का। और भैया अपने यहाँ सबसे ज्यादा कौन सी मिल्क होती है? बफेलो मिल्क होती है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है।
चलिए विकास भी आ चुके हैं, गुड आफ्टरनून, फटाफट से जुड़ जाइए। लेकिन गाइस एक बार फटाफट से सारे के सारे लोग शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, जिससे ज्यादा से ज्यादा योद्धा यहाँ पे जुड़ जाए। और देखिए जब मिल्क की बात आती है तो अपना तो क्या है, गाना ही चलता है, कौन सा, अमूल दूध पीता है इंडिया। चलिए, out of which gallantry awards belong to the category of gallantry in the face of the enemy, इनमें से कौन से वीरता पुरस्कार शत्रु के सामने वीरता की श्रेणी से संबंधित है? अशोक चक्र, शौर्य चक्र, वीर चक्र और नन ऑफ द अबव। बताइए फटाफट से, देखते हैं कौन सही जवाब बताता है। यहाँ पर सौरभ ने कहा है सर वीर होगा, शिवानी ने कहा है सर वीर होगा। सौविक गुड आफ्टरनून, फटाफट से आंसर देते हैं इसका। सभी क्या आ रहे हैं वीर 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 वीर, ठीक है। आर्मी लवर ने भी वीर कहा है, यूपीएससी ने भी कहा है, शुभ्रा ने कहा है, कैंडी ने। तो चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा वीर चक्र अवार्ड। अब देखिए गैलेंट्री अवार्ड जो है दो तरह के होते हैं, कौन से होते हैं गैलेंट्री? दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? एक तो कहा गया है in the face of the enemy, तो भैया in the face of the enemy होगा एक तो, ठीक है, और दूसरा होगा other than face of enemy, ठीक है, ये होगा। अब देखिए जो in the face of enemy होता है वो तो आपका आ गया परमवीर, महावीर और वीर चक्र, और जो अदर होगा इसमें आएगा अशोक, शौर्य और एक और आएगा, वो आपका होमवर्क है, आपको बताना है एक और कौन सा होगा, ठीक है। चलिए, हाँ सौरभ वेरी गुड, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न। यहाँ पे दिनेश ने आंसर दिया है करेक्ट, लेकिन दिनेश ये होमवर्क है, इसको होमवर्क करेंगे और रियल वॉरियर्स के नेम में अपना नाम शामिल करेंगे। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। Central Institute of Sub Tropical Horticulture is located in which city of the Uttar Pradesh? Central Institute of Sub Tropical Horticulture Uttar Pradesh के किस शहर में स्थित है? लखनऊ, इलाहाबाद, गोरखपुर और गाजियाबाद। हाँ शुभ्रा आपका वो आंसर सही है, लेकिन वहां पर अपन देंगे कहां पर? कमेंट बॉक्स में, जब वीडियो खत्म हो जाएगा। यहां पे लोग कह रहे हैं सर लखनऊ, लखनऊ होगा, ठीक है, तो लखनऊ देखते हैं भैया क्या पूछा है, सब ट्रॉपिकल हॉर्टिकल्चर, तो यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा लखनऊ। बहुत बढ़िया। अब देखिए हॉर्टिकल्चर मतलब क्या होता है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है, स्टडी ऑफ what या कल्चर ऑफ what, जल्दी से बताएंगे हॉर्टिकल्चर।
बागवानी, कैंडी ने कहा सर बागवानी, बहुत बढ़िया कैंडी। भैया हिंदी में इसको क्या कहते हैं? बागवानी। देखिए कुछ मिस्टेक हो जाए हिंदी में तो माफ करिएगा, बागवानी शायद सही लिखा है मैंने, हाँ बागवानी कहते हैं भैया फ्लावर, हाँ वेरी गुड। चलिए जो शो शो फ्लावर होते हैं ना, शो फ्लावर या शो प्लांट, उसको हम कहते हैं हॉर्टिकल्चर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन उससे पहले डिस्कस करना चाहूंगा कि आपके लिए testbook लेकर आया है हैप्पी आवर्स सेल। अब भैया जो है हैप्पी आवर्स सेल आपके सामने है, जहां पर 399 में आपको जो पहले 450 एग्जाम की तैयारी करने का मौका मिल रहा था, अब आप कर सकते हो 470 एग्जाम। और जहां मॉक टेस्ट आपको 30,000 मिल रहे थे, अब मिल रहे हैं 34,000, और सिर्फ ये 399 में है। और जब पास आप खरीदोगे तो आप कोड यूज कर सकते हो मेरा, जो कि है G A M P A S S. क्या है code? G A M P A S S, और आपको डायरेक्टली 15% का डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपने मॉक को लगा सकते हो वहां पे, जहां पर आप 470 से भी ज्यादा एग्जाम्स के टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट कर सकते हो। अब इसको बाय कैसे करना है एक बार वो देख लेते हैं। सिंपली आपको गूगल में जाना है, यूट्यूब ओपन करना है, यूट्यूब पर किसी भी testbook के वीडियो पे चले जाइएगा। आप देखिए अपनी लाइव क्लास चल रही है, इस पे जाते हैं हम और डिस्क्रिप्शन में आ जाते हैं। जैसे डिस्क्रिप्शन में आओगे आपको एक लिंक दी रहेगी, टीचर लिंक, उसको क्लिक करना है। आपके पास एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको मिलेगा monthly testbook, yearly testbook और लाइफ टाइम। तो यहां पर हम अप्लाई करेंगे कूपन, और कूपन क्या है अपना G A M P A S S, और इसको अप्लाई करते ही जादू दिख जाएगा। और वो जादू क्या है, जो 599 का था लाइफ टाइम, वो 540 का हो गया। तो मॉक लगाना इसलिए जरूरी है क्योंकि जब तक आप लगाओगे नहीं तो एग्जाम का पता कैसे चलेगा कि ऑनलाइन में आप परफॉर्म कैसे कर रहे हो। क्योंकि यहां पर देखिए 13.5 लाख योद्धा पहले से तैयारी कर रहे हैं, तो आपको पता भी तो चलना चाहिए कि इनके बीच में आप स्टैंड कहां पे कर रहे हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, where was the Imperial Forest Institute established? Imperial Forest Institute की स्थापना कहां की गई थी? कैलकाटा, देहरादून, दिल्ली और लाहौर। <laughs> जल्दी फटाफट से बताएंगे सभी लोग। लोगों ने कहा है सर कैलकाटा होगा, कैलकाटा होगा, ठीक है ठीक है। देहरादून कुछ लोग कह रहे हैं, भाई देख लो, कुछ लोग देहरादून कह रहे हैं, कुछ लोग कैलकाटा कह रहे हैं, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। ठीक है, हाँ अभी तो प्रतीक्षा कह रही है सर बी होगा, हिमांशु कह रहे हैं बी होगा, मतलब देहरादून। तो भैया Dehradun is the correct answer, भूलेंगे नहीं। एरिड सॉइल का सेंटर, एरिड सॉइल सेंटर कहां पर है बताइए? एरिड सॉइल सेंटर कहां पर है? बहुत बार पढ़ा है, एरिड देखते ही आपको आंसर मिल जाएगा। एरिड सॉइल सेंटर कहां पर है? दीपिका ने कहा है सबसे पहले राजस्थान, बहुत बढ़िया दीपिका, लेकिन राजस्थान में कहां पर है? शिवा वेरी गुड, राजस्थान में है। एम ने डायरेक्टली बताया है कि सर जोधपुर में है, बहुत बढ़िया, ऐसे अपन को याद रखना है। अब एक चीज और याद रखेंगे कि आईसीएआर जो है वो स्टेब्लिश कब हुआ था? वो हुआ था 1929 में। कब हुआ था? 1929 में। आगे और भी क्वेश्चन इस तरह से हम डिस्कस करते रहेंगे, लेकिन एक बार सभी लोग फटाफट से शेयर करेंगे। यस रिम्पा 1929, सभी के सही हैं, सीमा, शुभ्रा, दिनेश। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Hornbill festival is celebrated in. Hornbill महोत्सव कहां मनाया जाता है? केरला, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश। कैंडी का सबसे पहले जवाब, देन सौरभ आ रहे हैं, शिवा, नूरा, कैप्टन मॉर्गन, दीपक, मोनी, एम, नवजीत, बहुत बढ़िया, दिनेश वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा नागालैंड। नागालैंड का भैया फेस्टिवल है हॉर्नबिल। कौन सा है? हॉर्नबिल। बहुत ज्यादा फेस्ट, बड़ा फेस्टिवल होता है, इसको बोलते हैं फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स। क्या बोलते हैं? Festival of festivals. हो सकता है आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन भी बनाकर दे दे कि which festival is known as festival of festivals, तो आंसर होगा आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल। ठीक है, हाँ वेरी गुड। नागालैंड की कैपिटल क्या है? कोहिमा है, तो ये भी याद रख लीजिए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर ये, Mudra tool box recently in news is related to which of the following option. Mudra tool box हाल ही में चर्चा में रहा, यह निम्नलिखित में से किस विकल्प से संबंधित है? To support beneficiaries of Mudra loans, to diagnose dementia in the Indian population, to support women entrepreneurs in rural areas, to support farmers during COVID nineteen. देखते हैं किसका सही जवाब आता है। यहां पर थ्री ऑप्शन दे रहे हैं, दृष्टि ने कहा है, यहां पर ए आर ऑफिशियल ने कहा है सर सपोर्ट वुमेन, ओके, बाकी लोग कह रहे हैं बी ऑप्शन, दीप्ति कह रहे हैं बी ऑप्शन, बी ऑप्शन मतलब जा रहे हैं dementia in the Indian population.
चलिए यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number two, to diagnose dementia Indian population. यहां पर वुमेन सपोर्ट के लिए नहीं है ये, ठीक है। मुद्रा टूल बॉक्स जो है, हाँ वो बी ऑप्शन करेक्ट है। Very good Raj, Pratiksha, Rahul, Jyoti, Candy. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है which of the following is not a component of Bharat Nirman. निम्नलिखित में से कौन भारत निर्माण का घटक नहीं है? Rural housing, rural electrification, agro based industry और रूरल टेलीफोनी। भारत निर्माण के अंदर कौन नहीं है बताइए फटाफट से। क्वेश्चन पढ़िएगा, नॉट लिखा हुआ है। यहां पर लोगों ने कहा सर एग्रो बेस्ड, प्रतीक्षा कह रही सर टेलीफोनी में मुझे कंफ्यूजन है, मारिया ने कहा है सर एग्रो बेस्ड, दीदी ने कहा है ऑप्शन नंबर डी मतलब रूरल टेलीफोनी, योगी भी डी के साथ जा रहे हैं, सभी लोग डी के साथ जा रहे हैं, रूरल टेलीफोनी। तो यहां पर भैया करेक्ट आंसर लेकिन एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, वो भारत निर्माण का बस पार्ट नहीं है, बाकी ये तीनों हैं। हाँ टेलीफोनी नहीं होगा क्योंकि वो भारत निर्माण का पार्ट है, तो एग्रो सही है। Candy very good, agro is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, व्हाट इज नाबार्ड? नाबार्ड क्या है? Commercial bank, financial institute, specialised bank to help agriculture, non banking financial institute. Saurabh ने कहा है सर बी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट कह रहे हैं। शिवा कह रहे हैं sir option number three specialised bank to help agriculture. सभी के थ्री थ्री आ रहे हैं, कुछ लोग डी भी कह रहे हैं। दीप्ति ने सी कहा है, अंकु ने सी कहा है, प्रियांशु ने सी कहा है। Very good Maria, very good. यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, नाबार्ड जो है वो स्पेशलाइज्ड बैंक है टू हेल्प एग्रीकल्चर। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है वो आप बताएंगे। सेकंड होमवर्क आपका ये रहा, आपको ईयर बताना है और फुल फॉर्म बताना है नाबार्ड का कि किस ईयर में एस्टेब्लिश्ड हुआ। ये सेकंड होमवर्क आपका रहा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, the Chalukya dynasty was a major kingdom in the dash part of India. Chalukya वंश भारत के डैश भाग में एक प्रमुख राज्य था। ईस्टर्न, सदर्न, वेस्टर्न, नॉर्थन। कर दीजिए इस क्वेश्चन को क्या छल्ली छल्ली कर दीजिए फटाफट से, देखते हैं किसका तीर जाकर इसके दिल पर छेद कर देता है। प्रतीक्षा ने कहा सर स्किप करूंगी मैं क्वेश्चन को। सभी लोग बाकी क्या कह रहे हैं? बी ऑप्शन मतलब सदन के साथ जा रहे हैं, सदन सदन सदन। टीना, आफान, श्रीकांत, शिवानी, बहुत बढ़िया, सूरज, राहुल। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू सदन। अब देखिए चालुक्य डायनेस्टी को फाउंड किसने किया था भैया? फाउंडर, फाउंडर कौन थे बताइए। देखते हैं किसके कितने लोग के जवाब सही आते हैं। अभी कोई भी नहीं आया है इस मैदान में। अरे भैया चालुक्य, चालुक्य के फाउंडर कौन थे?
यहां पर प्रतीक ने सही जवाब दिया है, प्रतीक वेरी गुड। हाँ, सौरभ का बिल्कुल सही जवाब आया है कि यहां पर सर पुलकेशिन होगा। क्या होगा? पुलकेशिन वन होगा, ये फाउंडर थे, तो ये भूलना नहीं है। हाँ very good Saurabh, Rimpa very good, Candy very good, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे, लेकिन देखिए अभी हम लाइव हैं 210 और सिर्फ लाइक है 71। इसको फटाफट से बैलेंस करते हैं और आगे बढ़ते हैं। हाँ प्रियांशु आप बिल्कुल सही हैं, अभिषेक आप बिल्कुल सही हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of which country will host the 2024 Olympic Game? 2024 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? फ्रांस, ब्राजील, ग्रीस और जापान। सब लोग का आ रहा है सर पेरिस, पेरिस मतलब पेरिस कहां पर है? फ्रांस में है। तो यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1, फ्रांस में होगा। अब देखिए ये तो 2024 की बात हो गई है, इसके बाद जो ओलंपिक होगा वो कब होगा और कहां पर होगा, फटाफट से बताइए। हाँ पेरिस फ्रांस इसका करेक्ट आंसर है। प्रतीक्षा, राज, प्रतिभा, बहुत बढ़िया, very good. Los Angeles Australia कैसे? कैंडी ऑस्ट्रेलिया में लॉस एंजलिस कैसे आ गया? लॉस एंजलिस ऑस्ट्रेलिया में कैसे हो सकता है? ठीक है, यहां पे करेक्ट आंसर आ रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following countries will host the 2022 FIFA World Cup? निम्नलिखित में से कौन सा देश 2022 फीफा विश्व कप की मेजबानी करेगा? रशिया, ब्राजील, कतर और यूएस। यहां पे लोगों ने कहा है sir Qatar, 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 Qatar. कुछ लोग जापान टोक्यो कह रहे हैं, इसमें जापान ऑप्शन ही नहीं है ब्रो। हाँ वेरी गुड, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, कतर होगा। बहुत से लोग के फेवरेट होंगे यहाँ पे मेसी जी, बहुत से लोगों के फेवरेट होंगे अपने सी आर जीरो सेवन मतलब क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो भैया ऐसे ऐसे आप लोग जब याद रखोगे तो फिर ये भूलोगे कैसे? फेवरेट हैं आपके तो कैसे भूल सकते हो आपकी कहां पर होने वाला है। आगे बढ़ते, who was the first Indian to win Oscar? Oscar जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? सत्यजीत रे, रेशुल पुकुती, गुलजार, भानु अथैया। माई एम ने कहा है सर भानु अथैया, सौरभ ने कहा है, प्रसन्नजीत ने कहा है, मनीष ने कहा है, राहुल, आरती, दलजीत, हिमांशु, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा रिम्पा, वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, भानु अथैया थे जिनको पहला क्या मिला? ऑस्कर अवार्ड, भारतीय जो पहले ऑस्कर विनर बने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which state has decided to include bajra from kharif season 2021 under the भावांतर भरपाई योजना? किस राज्य ने भावांतर भरपाई योजना के तहत खरीफ सीजन 2021 से बाजरा को शामिल करने का निर्णय लिया? पंजाब, बिहार, हरियाणा, झारखंड। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्यों? एक तो एग्रीकल्चर से है, दूसरा ये करंट अफेयर का है, तो दोनों में आ जाएगा, एग्रीकल्चर और करंट अफेयर के अंदर है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोग यहाँ कह रहे हैं सर झारखंड, लेकिन सौरभ ने कहा है सर हरियाणा होगा। नहीं नहीं, यहाँ पर हरियाणा, अच्छा हरियाणा दे रहे हैं लोग, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा हरियाणा ही होगा भाई। कौन सा होगा? हरियाणा होगा। चलिए, और देखिए इसको अगर आपको चाहिए कि इसकी भरपाई मिले तो इसमें रजिस्ट्रेशन कहां पे करना होगा? मेरी फसल मेरा ब्यौरा, कहां पर? मेरी फसल मेरा ब्यौरा, इसमें रजिस्टर करेंगे तो ही फिर यहां पर उनको भरपाई मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, What is the main objective of Paramparagat Krishi Vikas Yojana? परंपरागत कृषि विकास योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? To adopt the traditional method of irrigation, to promote organic farming, to adopt the technique of rain harvesting, to reduce the use of mechanism technique in agriculture. ठीक है, फटाफट से देंगे सभी लोग आंसर। टू टू आ रहा है, मतलब आ, एम ने कहा है, लेकिन ए स्वाति कह रहे हैं फोर, यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया है सभी को। आर्मी लवर कह रहे हैं टू, संजय ने कहा टू, भावी ने कहा है टू, कृष्णा बी के साथ जाएंगे। तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है, नीतू फोर नहीं होगा, यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर टू होगा, टू प्रमोट ऑर्गेनिक फार्मिंग। और सबसे पहला राज्य जो अपना ऑर्गेनिक फार्मिंग में रहा है वो कौन सा रहा है? सिक्किम रहा है। कौन सा? सिक्किम रहा है, ये भी याद रखेंगे। ऑर्गेनिक फार्मिंग होती कहाँ है, क्या है भैया? वहां पे हम फर्टिलाइजर वगैरह कैसा यूज करते हैं, जो होता है बनाया हुआ डंप करते हैं। क्या करते हैं? एक हम बनाते हैं गड्ढा जिसमें हम ले जाके सारे जो ऑर्गेनिक होते हैं, मतलब वेस्ट होते हैं जैसे बायोडिग्रेडेबल, उसको फिर हम कुछ महीने के लिए रखते हैं और उसके बाद अपने खेतों में यूज करते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which of the following temple is known as Black Pagoda? निम्नलिखित में से किस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा के नाम से जाना जाता है? Lingaraj temple, Brahmeshwar temple, Mukteshwar temple और कोणार्क सन टेम्पल।
कैंडी ने कहा सर कोणार्क, एम ने कहा कोणार्क, पूजा यहाँ पर, प्रसन्नजीत, दीप्ति, अफसाना, हंड्रेड परसेंट सब कह रहे हैं कि सर यही होगा। इसके अलावा अगर ऑप्शन आपने बताया तो फिर तो नहीं छोड़ेंगे। <laughs> ठीक है, तो भाई जब यहां पर सभी लोगों ने कह दिया है तो ऑप्शन नंबर फोर, तो कोणार्क सन टेम्पल जो कि उड़ीसा में है उसे क्या कहा जाता है? ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है। ठीक है, और वहां पर एक जगन्नाथ टेम्पल भी है, बहुत फेमस टेम्पल है। ठीक है, भुवनेश्वर में ये भी बहुत फेमस है। और कौन सा है? ब्लैक पगोड़ा। और अब आपको बताना है बड़ा इमामबाड़ा कहां पर है? बड़ा इमामबाड़ा कहां पर है? कहां पर है? हाँ, देखते हैं किसका करेक्ट आता है। ब्लैक बड़ा इमामबाड़ा कहां पर है? सबने कहा लखनऊ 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 आ गया, तो वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा लखनऊ। और हमने ये भी पढ़ा है कि छोटा इमामबाड़ा भी यहीं पर है। ठीक है, दोनों भाई बहन वहीं पर हैं, बड़ा इमामबाड़ा और छोटा इमामबाड़ा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Which state government has launched Poshan Abhiyan to eradicate malnutrition? कृपोषण को मिटाने के लिए किस राज्य सरकार ने पोषण अभियान शुरू किया है? त्रिपुरा, गुजरात, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। यहां पे आफान कह रहे हैं सर यूपी है, कुछ लोग कह रहे हैं, रिम्पा ने कहा सर उत्तराखंड, सी ऑप्शन मतलब कह रहे हैं उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश आ रहे हैं। यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया भैया, देख लो सांप को तो मैं बिठा रहा हूं यहाँ पर, बच के चलना। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा गुजरात। क्या होगा? गुजरात, यूपी नहीं है। B is the correct answer. Kumkum बिल्कुल सही है आप यहाँ पे, प्रसन्नजीत डाउट मत रखिए, बिल्कुल सही है आप यहाँ पर, राहुल वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि फटाफट सभी लोग लाइक करेंगे। यहां पर देखिए 241 अभी लाइव हैं, लेकिन सिर्फ 110 लाइक, इसको अपन फटाफट से 160 करते हैं। हाँ सोनाली गुजरात सही है, Neetu very good, Gujarat is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The site of Harappa is located on the bank of river. Harappa का स्थल डैश नदी के तट पर स्थित है। सरस्वती, ब्यास, इंदस और रावी। सौरभ ने कहा सर रावी होगा, रावी रावी सभी का आ गया। Shrikant, AB official, Dharmendra, Prasannajeet, Afsana, Divyansh, Maria, बहुत बढ़िया सौरभ, ठीक है, सोनाली वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा रावी नदी। अब देखिए भैया, सरस्वती नदी का सबसे ज्यादा जिक्र कहाँ पे था? ऋग्वेद में था। कहाँ पे था? ऋग्वेद में था, ठीक है। ब्यास नदी को ऋग्वेद के समय क्या कहा जाता था? विपाशा कहा जाता था, ठीक है। इंदस नदी को क्या कहा जाता था? सिंधु नदी। कौन सी नदी? सिंधु नदी। रावी नदी को क्या कहते थे? पुरुषनी। क्या कहते थे? पुरुषनी। ये भी याद रखेंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया ज्योति, कुनिका। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, When is National Girl Child Day observed annually in India? Bharat में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून, 12 मई, 24 जनवरी, 9 सितंबर। ये तो भैया सारे लोगों को पता ही होगा। रिम्पा ने कहा है सर 24 होगा, 24, 24 आ रहा है तान्या। यहां पर माई एम, योगेश, दृष्टि, तान्या, आरती, कुमार, बहुत बढ़िया, राहुल वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर है 24 जनवरी। देखिए 24 जनवरी को हमने क्या मनाया? National girl child day. 25 जनवरी को हमने क्या मनाया? वोटर्स डे। कौन सा? वोटर्स डे, ठीक है। 26 जनवरी को हमने क्या मनाया? रिपब्लिक डे। क्या मनाया? Republic day. 9 जनवरी को हमने क्या मनाया? एनआरआई डे। कौन सा? NRI day. अपन ने फिर उसके बाद 12 जनवरी को क्या मनाया? Youth day. कौन सा मनाया? Youth day, ठीक है, ये याद रखेंगे। हाँ 23, हाँ पराक्रम, बहुत बढ़िया। 23 जो है वो पराक्रम दिवस हो गया, जहां पर सुभाष चंद्र बोस जी को भी हमने याद किया, ठीक है। कौन सा है? पराक्रम दिवस और सुभाष चंद्र बोस दिवस। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, Where is the headquarter of the Sahitya Akademi located? Sahitya Akademi का मुख्यालय कहां स्थित है? हैदराबाद, न्यू दिल्ली, लखनऊ और मुंबई। यहां पे सबने कहा है न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली। आ, अफसाना ने कहा है सर 100%, धर्मेंद्र कह रहे हैं सर दिल्ली होगा, ठीक है। यहाँ पे दिल्ली दिल्ली करेक्ट आंसर है, तो यहाँ पे New Delhi is the correct answer. और आपको ये भी याद रखना है कि आईसीएआर का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में ही है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में ही है। और इसका रीऑर्गेनाइजेशन कब हुआ था? रीऑर्गेनाइजेशन कब हुआ था? फटाफट से डेट बताएंगे, अपन ने इसको पहले कवर किया हुआ है। रीऑर्गेनाइजेशन कब हुई थी? 1929 इज एस्टेब्लिश्ड. प्रसन्नजीत ने बहुत सही जवाब दिया है, दिनेश ने सही जवाब दिया है, रिम्पा ने, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट है 1965। तो भूलना नहीं है भैया, आईसीआर 1965 पे रीऑर्गेनाइज हुआ, एस्टेब्लिश्ड जो हुआ वो 1929 में हुआ है, तो भूलेंगे नहीं।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, the Priyadarshini Yojana started off by which of the following bank? Priyadarshini Yojana निम्नलिखित में से किस बैंक द्वारा शुरू की गई थी? Union Bank of India, Bank of India, State Bank of India और Punjab National Bank. Candy confuse हैं एसबीआई के साथ। प्रियांशु कह रहे हैं sir option number D Punjab National Bank. Shiva ने कहा sir Bank of India. Shiva बहुत बढ़िया। गब्बर भी बहुत बढ़िया, गब्बर भी आ चुके हैं। वो कह रहे हैं सर ये हाथ मुझे दे दो, तो ये हाथ मैं आपको दे देता हूं गब्बर जी। करेक्ट आंसर है बैंक ऑफ इंडिया। क्या है? बैंक ऑफ इंडिया। बहुत बढ़िया। चलिए यहाँ पे हाँ रीमा बिल्कुल सही है आप, Bank of India is correct. कोई बात नहीं। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। Indian satellite launching station Satish Dhawan space centre is located in which state? भारतीय उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला। लोगों ने कहा सर उड़ीसा, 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 फिर कुछ कह रहे हैं आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। ओके अभी आ रहा है Andhra Pradesh. My M, Sonali, Dharmendra, Swati, Maria, very good. यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आंध्र प्रदेश। अब आपको बताना है कि इसरो के अभी कौन चेयरमैन है भैया, इसरो के चेयरमैन कौन है बताइए फटाफट से। इसरो के चेयरमैन कौन है? सोमनाथ लोगों ने कहना स्टार्ट कर दिया है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा सोमनाथ। इससे पहले कौन थे? के शिवान जी थे, तो अभी लेकिन कौन है? सोमनाथ हैं, तो याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Sariska national park is located in, Sariska राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? कर्नाटक में है, उत्तराखंड में है, राजस्थान में है और सिक्किम में है। लोगों ने कहा है, सौरभ ने कहा है राजस्थान, एम ने कहा है, कैंडी ने कहा है, शिवा, नीतू, सुदीप्ता, मारिया, नवीन, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा राजस्थान। राजस्थान में हमने इससे पहले भी देखा है कि भैया कौन कौन से हैं, केवलादेव है, कौन सा है? केवलादेव, ये भी याद रखेंगे, जिसको हम बोलते हैं भरतपुर नेशनल पार्क, ठीक है। किसके लिए फेमस है? सोन चिरैया के लिए, ठीक है, जिसको बोलते हैं बस्टर्ड। और फिर आगे बढ़ेंगे अगले, यहाँ पर और एक कौन सा है फटाफट बताएंगे, रणथंभौर है, कौन सा है? रणथंभौर है, वो भी याद रखना है। और एक सरिस्का पता चल गया आपको कि सरिस्का नेशनल पार्क भी यहीं पर है।
हाँ, रणथंभौर भी वहीं पर है, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। बहुत बढ़िया Prasanjeet, army lover. Which Sikh guru laid the foundation of the city of Amritsar? Amritsar शहर की नींव किस सिख गुरु ने रखी थी? गुरु नानक जी, गुरु रामदास जी, गुरु अर्जुन अर्जुन देव जी, गुरु गोविंद सिंह जी। यहाँ पे लोग कह रहे हैं, आर्मी लवर ने कहा सर गुरु नानक जी होगा, मतलब ऑप्शन नंबर वन के साथ जा रहे हैं। कई लोग कह रहे हैं सर रामदास जी, हिमांशु ने कहा रामदास, अर्जुन दास भी आ रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं, लेकिन ध्यान से दीजिएगा, देखते हैं किसका सही है। यहाँ पे तानिया ने कहा है सर सी ऑप्शन करेक्ट होगा, तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर लेकिन ऑप्शन नंबर टू है, क्या है? गुरु रामदास जी। बहुत से लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है बी ऑप्शन कह के। हाँ अच्छा अच्छा, रीमा ने कहा है sir option number B hundred percent. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार गुजारिश आपसे फटाफट सभी लोग लाइक करो अगर आपको इस सेशन में मजा आ रहा है। यहां पर अभी हम 146 पे हैं लाइक पर, इसको फटाफट से 180 के ऊपर लेके जाते हैं। हाँ Sonali, B is the correct answer, Kumkum very good, Ajay very good. चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा। Who is known as the father of local self government India? Bharat में स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? कॉर्नवालिस, मायो, मकोले और रिपन। कैंडी ने कहा है रिपन, प्रसन्नजीत, सौरभ, अजहर, दिनेश। भाई इस बार तो हमारे यहाँ के छोरों ने बहुत जोर लगा दिया है, सारे छोरे लोग एकदम स्टार्टिंग में हैं, छोरियां थोड़ी सी पीछे हो गई हैं, पर कोई ना, टक्कर तो कांटे की है, मजा आ गया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा लॉर्ड रिपन। क्या होगा? रिपन होगा। इनको कहा जाता था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के फादर, ठीक है। कॉर्नवालिस को कौन से फादर कहा जाता था? फादर ऑफ सिविल सर्विसेज। क्या? फादर ऑफ सिविल सर्विसेज, तो ये भी याद रखेंगे, ठीक है। और जब सिविल सर्विसेज हमने तो याद किया था कि जब ये सिविल सर्विस मतलब कलेक्टर बन जाएंगे तो क्या करेंगे? परमानेंट सेटलमेंट, सेटलमेंट करवाएंगे लोगों के ट्रिक के हिसाब से, ठीक है। तो इनके समय में क्या हुआ था? सेटलमेंट। किसका सेटलमेंट? जमीन का। तो जमींदारी सिस्टम इनके समय में आ गई थी, ठीक है। अब देखिए मायो को कैसे याद किया था? मारो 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 मायो। मायो ऐसे थे जिनको एसिसिनेट किया गया था इंडिया में, ठीक है। मकोले की वजह से क्या आई हमारे यहाँ? इंग्लिश। क्या आ गई? इंग्लिश। इनका आ गया इंग्लिश एजुकेशन। हाँ बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न। हाँ प्रसन्नजीत अंडमान में एसिनेट हुए थे, वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। The leader of the revolt of 1857 in Bihar was. Bihar में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में के नेता कौन थे? तात्या टोपे, नाना साहेब, मंगल पांडे और कुंवर सिंह। बड़ा इजी क्वेश्चन, इसको मार दीजिए।
लोगों ने बता दिया है सर यहाँ पर होगा कुंवर सिंह, कुंवर सिंह, कुंवर सिंह। तो बहुत बढ़िया गाइस, एकदम करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या है? कुंवर सिंह है। लेकिन लखनऊ में तो कौन थी भैया? यहाँ पे तो हजरत बेगम जी थी। हाँ वेरी गुड, हजरत बेगम जी थी। चलिए आगे से बढ़ेंगे, हाँ बढ़ते हैं आगे। चलिए अगला प्रश्न, ये क्या हो गया? अगला प्रश्न है, which of the following orbiters had detected water molecules on the moon surface recently in August 2021? निम्नलिखित में से किस ऑर्बिटर ने हाल ही में अगस्त 2021 में चंद्रमा की सतह पर पानी के अणुओं का पता लगाया था? लूना 9, लूनार ऑर्बिटर 1, चंद्रयान 2 और चंगेज 5। लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 3 3 3, कुछ लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 2 है यहाँ पे करेक्ट आंसर। आ, देखते हैं किसका सही होता है। प्रियांशु कह रहे हैं सर 3, शिवा कह रहे हैं सर 3, ठीक है। अफसाना कह रहे हैं सर बी में कंफ्यूजन है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3। कौन सा होगा? चंद्रयान 2। क्या होगा? चंद्रयान 2। बहुत बढ़िया रिम्पा, वेरी गुड। कुमकुम बहुत बढ़िया, प्रियांशु वेरी गुड। सी जो है यहाँ पे 100% करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Who among the following won the Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2021 in the Best Actor Female category? निम्नलिखित में से किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला श्रेणी की Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2021 जीता? प्रियंका चोपड़ा, आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण और कंगना रनौत। आ, रिचा आपका नाम डेफिनेटली लिया जाएगा अगर आपने आंसर दिया है। माइट भी हो सकता है कि नाम मैं नहीं देख पाया हूं, पर कोई नहीं रिचा, आप आंसर दीजिए, आपका नाम तो हम सुनहरे अक्षरों में लिखेंगे। कुछ लोग कह रहे हैं सर कंगना होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं दीपिका पादुकोण। तो भैया फेवरेट एक्ट्रेस का नाम नहीं बताना है, यहाँ पे करेक्ट आंसर बताना है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो है वो भैया कंगना रनौत जी नहीं है, दीपिका पादुकोण है। कौन है? दीपिका पादुकोण। चलिए तो गाइज एक बार फटाफट से देखिए, सभी लोग लाइक करेंगे। यहां पर हम 280 लाइव हैं, लेकिन 170 सिर्फ लाइक है। इसको फटाफट से 200 के ऊपर लेके चलते हैं। हाँ रीमा, सी इज द, यहाँ पे C is the correct answer, very good. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Who was the founder of Maratha empire? Maratha साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? शिवाजी, महाराणा प्रताप, तेग बहादुर और तात्या टोपे। यहाँ पे लोग कह रहे हैं सर शिवाजी, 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 100% शिवाजी होंगे। तो भैया सबके फेवरेट छत्रपति शिवाजी, जिन्होंने बहुत अच्छे से संभाला चीजों को, और यहाँ पर करेक्ट आंसर है शिवाजी। अब इनका जन्म कहाँ पर हुआ? शिवनेरी में हुआ। कहाँ पे? शिवनेरी में। अब शिवनेरी कहाँ पर है ये आप बताएंगे।
हाँ, A is the hundred percent Rima, A is correct answer है। चलिए फटाफट से बताएंगे। महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में कहां पर है? महाराष्ट्र बहुत बड़ा है, ठीक है। हाँ चलिए वेरी गुड भैया, महाराष्ट्र में मान गए भैया, चलो महाराष्ट्र करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। हाँ पुणे, पुणे अभी जितेंद्र ने बिल्कुल सही बताया, मैं यही सुनना चाह रहा था कि भैया कहाँ पर है, तो पुणे के पास में ही है क्या? शिवनेरी। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which city is known as sweet city of India? Bharat में किस शहर को स्वीट सिटी के नाम से जाना जाता है? मुजफ्फरपुर, जयपुर, मुंबई और जोधपुर। यहां पर लोग कह रहे हैं सर ए होगा, ए होगा, मतलब मुजफ्फरपुर, बहुत टक्कर मुजफ्फरपुर के साथ। कुछ लोग कह रहे हैं सर जोधपुर, जोधपुर कैसे हो सकता है स्वीट सिटी, इतना तो मीठा नहीं है। आ, यहाँ पे बहुत से लोग मुजफ्फरपुर के साथ जा रहे हैं, सिद्धि, प्रसन्नजीत। तो भैया यहाँ पर करेक्ट आंसर जयपुर भी नहीं है, जयपुर भी इतना मीठा नहीं है जितना हमारा मुजफ्फरपुर मीठा है, तो मुजफ्फरपुर करेक्ट आंसर होगा। मुजफ्फरपुर को क्या कहा जाता है? Sweet city of India. और जयपुर को तो हम कहते हैं भैया पिंक सिटी, गुलाबी शहर, गुलाबी शहर, ठीक है। कौन सा? Pink city. मुंबई को क्या कहते हैं? लैंड, यहाँ पे ग्रुप ऑफ सेवन आइलैंड को बोलते हैं ना, तो ये इसको कहते हैं लैंड ऑफ सेवन आइलैंड। क्या कहते हैं? लैंड ऑफ सेवन आइलैंड, ठीक है, ये भी याद रख सकते हो। जोधपुर को क्या कहते हैं? फटाफट से बताएंगे। सन सिटी कहते हैं या फिर क्या कहते हैं बताइए? ब्लू सिटी, क्या बोलते हैं? Blue city. और अगर यहां पर ये क्या लिख देते हैं उदयपुर, तो उसको कहते हैं लेक सिटी, ठीक है, लेक सिटी, क्योंकि यहां पर लेक है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Land of seven island Mumbai को कहते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन सभी लोग फटाफट से गाइस लाइक करेंगे, क्योंकि मजा तभी आएगा जब आप मुझे मोटिवेट करेंगे और मैं आपको कर रहा होऊंगा। ब्लू सिटी, अच्छा हाँ Tanya ji very good, Priyanshu very good. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, who is the author of the book Yug Purush Bharat Ratna Atal ji? Yug Purush Bharat Ratna Atal ji किसके लेखक कौन है? प्रणब मुखर्जी, यशवंत सिन्हा, रमेश पोखरियाल निशंक, नरेंद्र मोदी जी, बताइए। रिम्पा ने कहा है सर थ्री ऑप्शन बड़े गुस्से के साथ, लेकिन रिम्पा इतना गुस्सा अच्छा नहीं है, फटाफट हंसते हुए आंसर देंगे क्योंकि हमें हैप्पीनेस इंडेक्स में आगे बढ़ना है, तो हंस के आंसर देंगे सभी लोग। पोखरियाल, पोखरियाल जी आ रहे हैं सभी की तरफ से, सर ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा, तो वेरी गुड, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर क्या है? सी है, रमेश पोखरियाल निशंक। अभी रमेश पोखरियाल निशंक जो है उनको कौन सी मिनिस्ट्री दी गई है? ये आपका थर्ड होमवर्क होगा। क्या होगा? थर्ड होमवर्क होगा कि इनको कौन सी मिनिस्ट्री दी गई है। वैसे आप बड़े आसानी से बता दोगे।
हाँ चलिए, और यहाँ पर देखिए नरेंद्र मोदी जी की जो बुक थी वो कौन सी थी, बहुत बार पूछ लिया था एग्जाम में, तो इन्होंने जो बुक लिखी थी वो थी एग्जाम वॉरियर, ठीक है, कौन सी थी? Exam warrior, very good. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है अपने सामने, Jute grows well on which type of soil? Jute किस प्रकार की मिट्टी पर अच्छी तरह से उगता है? Black soil, red soil, alluvial soil और येलो सॉइल। यहां पे जवाब दिया सौरभ ने कि सर अल्लू, अल्लू अर्जुन की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम अल्लूवियल की बात कर रहे हैं, तो अल्लू कोई नहीं लिखेगा क्योंकि अल्लू अर्जुन ने तो सिर्फ कहा है झुकेंगे नहीं, उसको एग्जीक्यूट फॉलो हम योद्धा लोग कर रहे हैं कि हम झुकेंगे नहीं, झुकूंगा नहीं, तैयारी करता रहूंगा, ठीक है। हाँ, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा एलुवियल सॉइल। बहुत बढ़िया, क्या है? एलुवियल सॉइल होगा। अब ब्लैक सॉइल को भैया हम कितनी बार पढ़ें कि भैया रेगुर सॉइल बोलते हैं, क्या बोलते हैं? रेगुर सॉइल बोलते हैं। ये सबसे ज्यादा एमपी की तरफ पाई जाती है, ठीक है। इसमें सबसे ज्यादा होता क्या है? कॉटन प्रोडक्शन ज्यादा होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें वाटर रिटेंशन जो होता है वो बहुत ज्यादा होता है। क्या होता है? वाटर रिटेंशन पावर जो है वो ज्यादा होती है। एलुवियल आपको मिल जाएगी वेस्ट बंगाल की तरफ, आसाम की तरफ, मतलब आपको नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ की तरफ मिल जाएगी। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। लेकिन देखिए 198 पर आकर हम रुक गए हैं लाइक में, ऐसा क्यों? 200 से हम डबल सेंचुरी नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा क्या हो गया? अच्छा, एबी डिविलियर्स नहीं आए हैं इसलिए शायद नहीं हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, Which of the following pair of festival is correct? Losoong Sikkim, Onam Kerala. निम्नलिखित में से कौन सा त्योहारों का जोड़ा सही है? Losoong Sikkim, Onam Kerala, neither one nor two, only one, only two, both one and two. बताइए क्या करेक्ट है? शिवा ने रिप्लाई कर दिया सर बोथ, प्रसन्नजीत ने रिप्लाई कर दिया है, पूजा ने किया है बोथ, प्रियंका, अजहर, श्रीकांत, रिचा, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा बोथ, वो दोनों के दोनों ही सही हैं। यहाँ पर लुसुंग जो फेस्टिवल है वो सिक्किम का है और ओणम फेस्टिवल जो है वो केरला का है। हाँ, आग लगा दिया यहाँ पर आपने बोथ में। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, सिलेक्ट द इनकरेक्ट मैच, गलत युगम का चयन करें। कलबेलिया डांस जो है वो कह रहे हैं राजस्थान से है, चेराव डांस कह रहे हैं मिजोरम से है, बिहू जो है वो आसाम से है, कुचिपुड़ी कह रहे हैं उड़ीसा से। तो बताइए कौन सा यहाँ पर गलत मैच किया गया है? सौरभ ने कहा सर डी को गलत किया गया है, बाकी सारे सही हैं।
ओके, यहाँ पर दीप्ति, दिनेश, विनय, नीतू, सोनाली, प्रतीक्षा, रिम्पा, बहुत बढ़िया। अब अच्छा लग रहा है कि सभी लोग बड़े मजे के साथ आंसर दे रहे हैं, तो मतलब हैप्पीनेस इंडेक्स में हमारी रैंक क्या है, अच्छी होने वाली है। कुचिपुड़ी जो है वो कहाँ का है बताइए? कच्ची पूड़ी कहाँ के लोग खाते हैं? हमने याद किया था आंध्र प्रदेश के लोग के लोग क्या खाते हैं? आंध्र प्रदेश के लोग कुचिपुड़ी, कच्चियां पूड़ी खाते हैं। ये ट्रिक है सिर्फ याद करने के लिए, ऐसा मत सोचिएगा कि सच में खाते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, Which among the following sultan of the slave dynasty was not a slave? गुलाम वंश का निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान गुलाम नहीं था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और बलबन। फटाफट से बताएंगे। सबने कहा है सर बी ऑप्शन कह रहे हैं इल्तुतमिश। इल्तुतमिश कैसे हो सकते हैं? इल्तुतमिश तो खुद क्या थे? स्लेव थे कुतुबुद्दीन ऐबक के। यहाँ पे अभी सही जवाब देना स्टार्ट किया है कुछ लोगों ने, रजिया दीप्ति बोल रहे हैं, ठीक है। प्रसन्नजीत ने भी कहा है रजिया, तो भैया करेक्ट आंसर होगा कि रजिया सुल्तान जो थी वो नहीं थी स्लेव, बाकी सारे लोग स्लेव थे, ठीक है। अब यहाँ पर ये तो फाउंडर हो गए, कौन हो गए? फाउंडर हो गए स्लेव डायनेस्टी के कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। इन्होंने स्टार्ट किया था क्या बनवाना? कुतुब मीनार। क्या बनवाना स्टार्ट किया था? कुतुब मीनार। और लेकिन खत्म किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था, ये याद रखिएगा। और इन्होंने क्या बनवा दिया था? अढ़ाई दिन का झोपड़ा, भैया अढ़ाई दिन में बना दिया, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। रजिया सुल्तान पहली पहली महिला, हिंदी में लिख रहा हूं लेकिन गलत हो तो माफ करिएगा, पहली महिला थी, क्या थी? पहली महिला जो दिल्ली सल्तनत पर राज किया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर ये, What was on the top priority in the first five year plan in India? Bharat में प्रथम पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता पर क्या था? एग्रीकल्चर, स्टील प्लांट, पोर्ट्स और इंडस्ट्री। यहां पर लोगों ने कहा sir agriculture, agriculture, agriculture. ICAR में आप एग्रीकल्चर के क्वेश्चन लेके आओगे तो हम छोड़ेंगे नहीं, तो यहां पर भैया मत छोड़िए, बिल्कुल करेक्ट करिए आप लोग, एग्रीकल्चर यहां पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। लेकिन अब आप लोग यहां पर ना ये भी सब पढ़ लीजिएगा, सीरीकल्चर किससे रिलेटेड है, ठीक है, विटीकल्चर किससे रिलेटेड है, यहाँ पे एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे, हॉर्टिकल्चर किससे रिलेटेड है, ठीक है, ये बिल्कुल भी मत छोड़ के जाइएगा। पिसीकल्चर किससे रिलेटेड है, ये सारे एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, National level centre for mustard research is situated at. राष्ट्रीय स्तर का सरसों अनुसंधान केंद्र कहां स्थित है? सेवा, टोंक, जयपुर और बस्सी।
चलिए फटाफट बताएंगे सभी लोग। कुछ लोग टोंक कह रहे हैं, कुछ लोग जयपुर कह रहे हैं, कुछ लोग बस्सी कह रहे हैं, लेकिन करेक्ट आंसर कोई नहीं। रिचा ने करेक्ट आंसर यहाँ पे बोल दिया है। यहाँ पे रिम्पा, रीमा ने भी शायद हंड्रेड परसेंट कहा है। ओके, राखी कह रहे हैं, प्रियांशु ने कहा है सर बी होगा, सौरभ कह रहे हैं सर सेवार, मतलब ऑप्शन नंबर वन। तो वेरी गुड, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर वन होगा, Sewar is the correct answer. Pratiksha ने स्किप कर दिया है, कोई बात नहीं प्रतीक्षा, लेकिन आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Who is the appointed as the new Secretary General of Rajya Sabha in November 2021? नवंबर 2021 में राज्यसभा के नए महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया था या किया गया है? Pramod Chandra Modi, P P K Ramacharlu, Mohammad Das, Mohammad आस दे, और देश दीपक। बताइए। लोग कह रहे हैं सर प्रमोद मतलब पी पी के, यहां पे लोग कह रहे हैं sir P P K, P P K, P P K. कुछ लोग कह रहे हैं सर यहां पे है मोदी कह रहे हैं, मतलब प्रमोद चंद्र मोदी कह रहे हैं कुछ लोग। यहां पर करेक्ट आंसर में कंफ्यूजन हो गया लोगों को। करेक्ट आंसर है प्रमोद चंद्र मोदी। लोगों ने शॉर्ट फॉर्म देख के कंफ्यूजन हो गए। ये है पीसीएम, क्या है? फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स। नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स नहीं है, प्रमोद चंद्र मोदी हैं पीसीएम, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया दिनेश, रिम्पा, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। ओ हो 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 हो, यहां पे अपनी क्लास होती है समाप्त, जहां पर आज हमने कैसे क्वेश्चन किए, मिक्स क्वेश्चन किए, मिक्स क्वेश्चन जहां पर आपको करंट अफेयर, योजना, स्कीम, हिस्ट्री के क्वेश्चन, ज्योग्राफी के क्वेश्चन, ये सारे हमने इंक्लूड किए, कुछ एग्रीकल्चरल के क्वेश्चन। तो आपको इसी तरह से हम अगले मॉक में और अच्छे तरह से लेकर आएंगे और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ, पीडीएफ के लिए कई लोग पूछ रहे थे, तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पे जाना है, क्या सर्च करना है, Gaurav Maurya sir testbook. क्या सर्च करेंगे, Gaurav Maurya sir testbook. आपको वहां पर चैनल मिल जाएगा, ग्रुप मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर सारी पीडीएफ अपलोड की जाती है, ठीक है। तो भूलिएगा नहीं और तैयारी जारी रखिएगा और फटाफट से सभी लोग जितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और होमवर्क करके जरूर आइएगा, क्योंकि हम यहाँ पर रियल वॉरियर्स के नेम को डिस्क्लोज करेंगे कल फिर से। और मिलते हैं अगली क्लास में इसी जोश के साथ और एक और नए मॉक के साथ। मैं आपका दोस्त गौरव आपसे तब तक के लिए अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।